जय मां डाट काली भक्तों। आज का जो वीडियो है बहुत स्पेशल, बहुत हटके और बहुत जानकारी भरा होने वाला है। ये सवाल मेरे पास अभी कुछ दिन पहले एक भक्त के द्वारा आया था, गुरुजी दान को लेकर शास्त्रों में बहुत तरीके के नियम और विधियां बताई गई हैं और किस दान से क्या पुण्य का फल मिलता है ये भी जानकारी दी गई है, पर सबसे बड़ा दान कहा जाता है कि गौ दान होता है, इसके बारे में विस्तार से बताइए। तो आज मैं गौदान को लेकर वीडियो बना रहा हूं। जिस भी व्यक्ति की मन में इच्छा है कि वो गौदान करना चाहता है या गौदान को लेकर समस्त सवालों के आप जवाब चाहते हो तो आज का वीडियो आपके लिए बहुत कारगर होने वाला है, बहुत काम का होने वाला है, क्योंकि गौदान एक ऐसा दान है जिसे दान करने से जिसको नरक भी मिल रहा होगा ना वो भी स्वर्ग में पहुंच जाएगा। जिसके जीवन में कितनी भी संकट बाधाएं आ रही होंगी उन संकटों का नाश हो जाएगा। सभी जानते हैं कि गाय में, गाय को हम अपने धर्म में, सनातन धर्म में गौ माता के रूप में पूजते हैं और आप भी जानते हो कि गाय के दूध से एक भी चीज ऐसी नहीं है, गाय के शरीर से एक भी चीज ऐसी नहीं है जो हमें मिलती है और उसका दुरुपयोग करा जाए। हर चीज एक काम की है। दूध, दूध से मलाई, मक्खन, लस्सी, छाछ, घी, क्या-क्या नहीं निकलता है, क्या-क्या नहीं बनता है। गाय के गोबर से उपले हो गए, कंडे हो गए, कितना महत्व है ये आप गांव में जाकर पूछ सकते हो। साथ ही साथ गाय का गौमूत्र पंचामृत में प्रयोग होता है, इतनी पवित्र चीज में प्रयोग होता है, उसका अगर आप थोड़ा सा भी पान कर ले तो कहा जाता है कई तरह की बीमारियां आपके शरीर से, कई तरह की इन्फेक्शन आपके शरीर पे खत्म हो जाते हैं। तो औषधि गुण भी है और वैसे भी पूजा पाठ में तो गाय के मल और मूत्र का दोनों का ही अपना अपना एक इम्पोर्टेंस है और बहुत ज़रूरी है, बिना इनके भी पूजा पाठ अधूरी होती है। तो ये चीज़ आप समझ सकते हो। अब गाय को आप किसी को दान करोगे, किसी ज़रूरतमंद को दान करोगे जो उससे दूध निकाले और गाय की सेवा करे, तो कितना बड़ा जो पुण्य का काम आप कर सकते हो आपको खुद भी नहीं पता है। गाय को घास खिलाने से आपके बुध ग्रह जो होता है वो शांत होता है, आपका बिजनेस, आपकी फैक्ट्री, आपकी दुकान दिन दुगनी रात चौगुनी से चल सकती है। और बहुत सारी ऐसी चीज है क्योंकि गाय में जैसे कामधेनु गाय माता जो थी वो जब समुद्र मंथन के दौरान निकली थी तो उसमें 33 कोटि देवी देवताओं का वास बताया गया है। तो कितनी पवित्र हो सकती है हमारी गौ माता, और ऐसे ही गौ माता का दान करना हमारे लिए कितना पवित्र हो सकता है, कितना महान कार्य हो सकता है, ये सब जानकारी आज वीडियो के माध्यम से दूंगा। उससे पहले हमेशा की तरह आप लोगों से निवेदन करना चाहूंगा कि अगर आप भी मुझसे पर्सनली जुड़ के अपने सवाल के जवाब चाहते हो और आप किसी संकट परेशानी में हो जिसका निवारण आपको कहीं नहीं मिल रहा है, तो आपने क्या करना है, मेरे यूट्यूब चैनल का नाम नीचे आपको दिख रहा है Officialdevibhagwatishakti के नाम से, सेम इसी नाम से मेरा इंस्टाग्राम प्रोफाइल, मेरा फेसबुक प्रोफाइल, मेरी आईडीज हैं जहां पर आप इनबॉक्स में जाकर मुझे मैसेज बॉक्स पे अपॉइंटमेंट लिख के मैसेज कीजिए।
और एक छोटी सी अमाउंट पे करने के बाद अपना टाइम बुक कराइए। उस समय बुक कराने के बाद निर्धारित समय पे मैं आपसे खुद इंस्टा कॉल या फेसबुक कॉल के माध्यम से बात करूँगा, जो भी प्रॉब्लम होगी डिस्कस करूँगा और 101% यानी कि 101% गारंटी के साथ आपकी परेशानी का आपको समाधान दूँगा। तो जल्दी से आ जाते हैं टॉपिक पे। तो गौ दान करने से स्वर्ग में मिलती है जगह, माफ हो जाते हैं आपके सारे बुरे कर्म और गौदान करने का सही तरीका आज मैं आपको बताऊँगा। तो लगभग हर धर्म में स्वर्ग और नर्क की बात कही गई है। कहा जाता है कि जो व्यक्ति जीवन में अच्छे कर्म करता है उसे स्वर्ग नसीब होता है, वहीं जो बुरे कर्म करता है वह मरने के बाद नर्क में जाता है। नर्क में जीवन बहुत ही कठिन होता है। वहीं अगर स्वर्ग की बात करी जाए तो काफी बेहद आरामदायक होता है। इसलिए सभी लोग मरने के बाद स्वर्ग जाने की इच्छा जताते हैं या इच्छा रखते हैं। हालाँकि कई बार भूल चूक में हम बुरे काम भी कर जाते हैं। ऐसे में हमारे नर्क जाने के चांसेस जो है वो थोड़ी तरीके से बढ़ जाते हैं, चढ़ जाते हैं। इस चीज को सुधारने में दान धर्म अपने आप में एक सबसे बड़ा काम की चीज है। यदि आप चाहें तो अपने बुरे कर्मों को, दुष्प्रभाव को और पाप कर्मों को नष्ट करवा के अच्छे कर्मों में उसे परिवर्तित कर सकते हो। तो सनातन धर्म में जो है दान को लेकर बहुत महत्व बताया गया है। अगर आपके जीवन में किसी भी प्रकार की समस्या है तो उनका समाधान जो है वो दान के माध्यम से आप कर सकते हो। अब आप बोलेंगे दान के माध्यम से कैसे, तो मैं आपको बता देता हूँ सनातन धर्म में जो दान का महत्व है वो क्या है। सबसे पहले तो सबसे पहली चीज है जो सनातन धर्म में भी दान को बहुत अहमियत दी गई है। कहते हैं कि हर इंसान को जीवन में कभी ना कभी किसी ना किसी चीज का दान जरूर करना चाहिए। आप दान में क्या चीज देते हैं ये भी बहुत मायने रखती है। इन चीजों के आधार पर आप अपनी किस्मत भी बदल सकते हो। उदाहरण के तौर पे मैं आपको बता देता हूं, यदि कुंडली में बुध कमजोर हो तो उसे मजबूत बनाने के लिए किन्नरों को दान किया जाता है, यानी कि किन्नर को कुछ दान किया जाता है। माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए गरीबों को दान दिया जाता है। ऐसे में आज मैं आपको वीडियो के माध्यम से ऐसे दान के बारे में बताने जा रहा हूं जो आपको सीधा-सीधा स्वर्ग की प्राप्ति करा सकती है। अब मैं हर किसी की ये कामना नहीं करता कि आप लोगों को कुछ हो जाए और आपकी मतलब आप स्वर्ग या नर्क में पहुँच जाओ, नहीं, ऐसा नहीं है। मैं माफी चाहता हूँ, परंतु हम सब जानते हैं कि जीवन का आरंभ है तो अंत भी है, और कहीं ना कहीं जब हमने जन्म लिया है तो मृत्यु भी होना पूरी तरीके से पक्का है, तो इसमें तो हम कोई बदलाव कर नहीं सकते, है ना। तो जब हम बात करते हैं जन्म और मृत्यु की, तो कई बार हमारे जीवन में ऐसी उस बीच में ऐसी कुछ घटनाएँ घटती हैं, ऐसी कुछ स्थितियाँ आती हैं जहाँ पर हम भगवान से प्रार्थना करते हैं कि भाई या तो भगवान हमें अब इस जन्म से, इस भूमि से हमें विदा कर दो या फिर हमें इस परेशानी का हल दे दो। और जब ऐसी विपदाओं में, ऐसे संकटों में आप फँस जाते हो, तो कहीं न कहीं आपके मंत्र जाप, आपके देवी-देवता, आपके इष्ट, आपके कुल देवी, कुल देवता, पितरों का आप ध्यान करते हो। कई बार आप कुंडली दिखाते हो, कुंडली में आपको बताया जाता है आपका ये ग्रह सपोर्ट में नहीं, आप ऐसा उपाय कर लीजिए, आप वैसा उपाय कर लीजिए। अब जैसा मैंने बताया कि गौ माता के अंदर हम ये मान के चलते हैं हमारी 33 कोटि देवी देवता विराजमान है, तो गौ दान से आपको स्वर्ग भी मिलेगा, आपके पाप कर्म भी नष्ट होंगे और आपके सत्कर्म आपके सामने आएँगे, जिससे आपकी जीवन की कई दुविधाओं का नाश हो जाता है। अब हिंदू धर्म में गाय को पवित्र माना जाता है, लोग उसकी पूजा पाठ भी करते हैं। गौ सेवा को सबसे ज्यादा पुण्य का काम माना जाता है। यदि इस तरह आप गौदान करते हो तो कई दोषों से मुक्ति मिल जाती है। मान्यताओं के अनुसार गाय का दान करने से इंसान को मरने के बाद स्वर्ग में स्थान मिलता है। हालाँकि इस गौदान को लेकर भी शास्त्रों में अलग-अलग नियम बताए गए हैं। आपको इन्हीं नियम को ध्यान में रखते हुए गौ का दान करना चाहिए। अब मैं आपको थोड़ा सा जानकारी दे दूँ कि गाय के सभी अंगों में बसते हैं हमारे देवी देवता, तो धार्मिक मान्यताओं की माने तो गाय के सभी अंगों में देवी देवताओं का वास होता है। जैसे आपको बता दूँ थोड़ा सा कि गाय के सिर में महादेव है, माथे पर गौरी है, नथनों पर आपके कार्तिकेय विराजते हैं, गाय की आँखों में सूर्य और चंद्रमा है, गाय के कानों में अश्विनी कुमार हैं, दांतों में श्री कृष्ण है, जीभ में वरुण है और गले में देवराज इंद्र होते हैं। गाय की बाल में सूर्य की किरणों, खुर में गंधर्व, पेट में पृथ्वी और चारों थनों में चारों समुद्र का वास होता है। गाय के गौमूत्र में गंगा और गोबर में यमुना रहती है। गाय के सींगों में ब्रह्मा और विष्णु विराजित होते हैं। तो कितना मतलब आप देखिए जो वो गाय है इतना भार लेके चल रही है, वो कितनी मान्यता प्राप्त होंगी उस जगह पर जहाँ हमारे भगवान वास करते हैं। तो इस चीज को ध्यान रखते हुए आप अपनी गाय की सेवा कीजिए, उनके अंगों का ध्यान रखिए। और कहते हैं कि गाय को अगर आप हल्के से भी अपने हाथ से यूँ सहलाते हैं ना, तो कई आप कई तरीके के ग्रह दोष आपके शांत हो जाते हैं, कई तरीके की परेशानियाँ आपकी शांत हो जाती है, कई तरीके की चिंताएँ आपकी शांत हो जाती है। अब जो काम की चीज है वो ये है कि गौ का दान कैसे करना चाहिए, वो मैं आपको विधि बता देता हूँ जल्दी से। तो गौ दान करने के पूर्व गाय का श्रृंगार किया जाता है। इस दौरान कपड़े, श्रृंगार का सामान, आभूषण जैसी चीजों की पूजा होती है। शास्त्रों के अनुसार किसी ब्राह्मण को गौदान करना सबसे अधिक लाभ मिलता है।
दान की जा रही गाय के सींग और खुर चमकदार होने चाहिए। साथ ही साथ जो है गाय दूध देने वाली होनी चाहिए, उसकी पीठ तांबे की तरह होनी चाहिए। गौदान में बूढ़ी गाय कभी नहीं देनी चाहिए। गौदान करते समय दाहिने हाथ में गाय की पूंछ पकड़कर खुद का मुंह दक्षिण में रखना चाहिए। तो ये जो विधि है, अगर आप इसको करते हो तब जाके आपका गौदान माना जाता है। यानी कि दाहिने हाथ में गाय की पूंछ पकड़नी है और फिर मुंह दक्षिण ओर करके आपने गाय का दान करना है। आप इस विधि से दान कीजिए, आपको 101% आपके सभी पाप कर्म नष्ट हो जाएंगे, चाहे वो पिछले जन्म के हो चाहे इस जन्म के हो। आपकी जिंदगी में जितनी परेशानियां हो हर चीज के समाधान आपके आगे होंगे और भगवान अपने इष्टों, अपने कुलदेवी कुल देवता का आशीर्वाद आपके साथ होगा। इससे बड़ी चीज आपको क्या चाहिए दुनिया में, जब 33 कोटि देवी देवताओं का आशीर्वाद और गौ माता का आशीर्वाद आपको मिल जाता है। अगर आपको मेरी वीडियोस अगर पसंद आ रही है ना, प्लीज़ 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 मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, ज़रूरतमंद लोगों के साथ शेयर करना ना भूलें और कमेंट में जय गौ माता या जय माता दी जरूर लिखें। दरबार से बने रहें। सभी भक्तों को जय माता दी, जय माँ डाट काली।